ये भी ना कितना बोलती है।
और अगले दिन, मॉम मॉम
shinchan, तुम यहाँ क्यों आए हो?
प्लीज मुझे नाश्ता दे दीजिए।
हाँ? अरे मेरा प्यारा बेटा, नाश्ते में क्या बनाऊं मैं तुम्हारे लिए?
वैसे मुझे नाश्ते में टोस्ट और दूध चाहिए मॉम।
ठीक है बेटा।
अरे मिस्टर नोहारा, कैसे हैं आप?
अरे कैसी हैं आप?
मिसेस नोहारा इस वक्त बिजी तो नहीं होंगी ना?
हाँ?
शायद बिजी होंगी। shinchan को अभी स्कूल जाना होगा ना। मुझे दरअसल उनसे एक बहुत ही जरूरी बात करनी है। अरे कुछ हुआ है क्या?
अरे नहीं, कुछ भी नहीं, कुछ खास नहीं हुआ। मैं बस लेट हो रहा हूँ ऑफिस के लिए, चलता हूँ।
मेरी बात तो सुनिए। हम्म।
मुझसे तुम काफी बदल गई हो। सुबह जल्दी उठती हो और अच्छे से नाश्ता करती हो। जब हमारे घर पर थी ना तो दोपहर तक सोती रहती थी।
वैसे एक बात बताइए, आप घर कब तक जाएंगी दीदी?
चली जाऊंगी, इतनी जल्दी क्या है?
मॉम स्कूल जाने का टाइम हो गया।
हाँ हाँ मुझे पता है। और हाँ, अरे नहीं, मैं योशिनागा मैम को बताना ही भूल गई। अब क्या करूँ? मुसाई, तुम्हारे पास साइकिल तो है ना? बोलो जल्दी बताओ, साइकिल है कि नहीं?
मेरे पास तो नहीं है दीदी, आ, पर आप मेरी नेबर से ले सकती हैं।
मिसेस नोहारा आई। हाँ? वाह, आज तो ये टाइम पर तैयार हो गया। हाँ, वो तो है। हाँ, अरे आज बहुत दिनों के बाद shinchan टाइम से तैयार हो गया ना। अपना ख्याल रखना, बाय। हाँ। अरे कितनी गंदगी फैला रखी है, मैं सबको साफ कर देती हूँ। हाँ? नहीं, मैं यहाँ पर कोई भी काम नहीं करूंगी। हाँ। जिसको करना है खुद कर ले, मैं क्यों करूं?
मैंने तुमसे जो मंगवाया था वो तुम लेकर आए हो ना? क्या कहा?
दीदी, मुझे कुछ जरूरी काम है, मैं जा रही हूँ।
तुम उसे नहीं लेकर आए? पर क्यों?
हाँ तो ठीक है, जाओ।
अरे भाई मैं लेकर आ ही रहा था, बेचारा रास्ते में वो कहीं गिर गया।
आप प्लीज घर का ख्याल रखिएगा और सफाई भी कर दीजिएगा।
मुझे बताने की कोई जरूरत नहीं है, मुझे सब पता है, कर लूंगी मैं।
मैं बहुत दुखी हूँ। देखो मैं कल तुम्हारे लिए जरूर ले आऊंगा, तुम चिंता मत करो।
आप इतना ज्यादा गुस्सा क्यों कर रही हैं दीदी? हाँ?
मैं गुस्सा नहीं कर रही हूँ।
ओके ठीक है, लेकिन कल जरूर ले आना, समझे तुम ना?
मैं कोशिश करूंगी कि मैं घर वापस जल्दी आ जाऊं, फिर मैं सफाई में आपकी मदद भी कर दूंगी।
जो भी सही जवाब देगा उसे मिलेगा ये गिफ्ट वाउचर।
हाँ, मुझे किसी की मदद की कोई जरूरत नहीं है, मैं अपने आप सब कर लूंगी।
देखिए मौका जाने न पाए।
ठीक है, जो आपकी मर्जी है वो आप करिए, मैं जा रही हूँ, बाय।
बारिश हुई थी तो छाता ले जाते। अच्छा वहां तुम गए थे क्या?
शाम को मिलेंगे, बाय।
नहीं गए ना? मैंने कहा था तुमसे जाने को वहां।
मैं जाने ही वाला था, लेकिन क्या करूं?
अब मैं सुनाता हूं आपको एक चुटकुला।
हाँ
ये चुटकुला है हाथी और चींटी के बारे में। एक था हाथी और एक थी चींटी।
हाँ,
अरे नहीं नहीं, एक नहीं दो हाथी थे और दो चींटियां थीं।
देखती हूँ कोई मैसेज तो नहीं आया है।
अब हाथी ने चींटी से क्या कहा ये बताएंगे ब्रेक के बाद, लेकिन तब तक आप भी सोचिए कि हाथी ने चींटी से क्या कहा होगा। जो भी सही जवाब देगा उसे मिलेगा ये गिफ्ट वाउचर। मैसेज आ गया क्या सर?
क्या कह रहे हो तुम?
आप मैम के मैसेज का इंतजार कर रहे थे ना, आ गया क्या?
मैं किसी के मैसेज का इंतजार नहीं कर रहा।
मुझे लगता है कि आपको ही मैसेज भेजकर उनसे माफी मांग लेनी चाहिए ताकि वो जल्दी से घर वापस आ जाएं। क्यों, अच्छा आइडिया है ना?
हाँ, मेरी गलती नहीं तो माफी क्यों मांगू?
पर माफी मांगने में बुराई ही क्या है सर?
वो भी तो मांग सकती है।
वैसे आप मैसेज करने की कोशिश कर रहे हैं ना सर?
हाँ, आ, मैं उसे कोई मैसेज करने की कोशिश नहीं कर रहा हूं।
अच्छा ये बताइए कि मैम का कोई जवाब आया क्या?
अरे जब मैंने ही उसे कोई मैसेज नहीं किया तो वो मुझे जवाब क्यों देगी? मैं अभी आता हूं जरा।
ठीक है।
क्या बेकार के मैसेज भेजता रहता ये shinchan मुझे। हो?
पता नहीं शीरो को खाना मिला भी होगा या नहीं।
क्यों उसे खाना नहीं मिलता क्या?
नहीं मॉम, आजकल शीरो ठीक से खाना नहीं खाता।
तुम चिंता मत करो shinchan, तुम्हारे डैड ने उसे खाना खिला दिया होगा।
डैड ने कुछ बनाया होगा तो ही तो खाएगा ना बेचारा।
क्यों, हैरी खाना नहीं बनाते क्या?
बनाते हैं पर हम खा नहीं पाते।
पर वो तो अच्छा खाना बनाते हैं।
सच में?
सच में का क्या मतलब? तुम ज्यादा हंसो मत।
हाँ?
हम्म
आपका फोन बज रहा है दीदी।
हम्म ये लो डैड का फोन है।
ओहो, hello hello dad dad.
um, हम्म, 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 हो गई तुम्हारी डैड से बात?
ये लीजिए मॉम, लीजिए।
um, मुझे उनसे बात नहीं करनी।
फोन तो पहले कट गया।
हाँ? कोई बात नहीं।
तुम्हारे डैड क्या कह रहे थे?
उन्होंने खाना नहीं खाया, उनके पेट में दर्द है।
हाँ?
हाँ, क्या कहा? कहाँ दर्द है?
पेट में।
क्या पेट में दर्द है?
हाँ मॉम, उन्होंने तो मुझे यही बताया।
मुझे लगता है वो आजकल खाना ठीक से नहीं खा रहे।
हाँ? मुझे मुझे भी घर जाना होगा।
हाँ।
वाह, आज का ये खाना तो वाकई कमाल का है। अरे मित्सी, तुम यहाँ?
अब वो shinchan ने मुझे बताया कि आपके पेट में दर्द है, आप ठीक तो है ना? बोलिए ना, बताइए ना मुझे।
आ? मेरे पेट में कोई दर्द नहीं, बल्कि मैंने तो अभी रेस्टोरेंट से डिनर मंगाया है मित्सी।
हाँ, हाँ?
वो देखो।
आपने इसे फ्रिज में क्यों नहीं रखा? बाहर तो ये खराब हो जाएगा।
अरे थोड़ा ज्यादा आ गया था खाना, फ्रिज में आ नहीं रहा है, तो मैंने बाकी का खाना डाइनिंग टेबल पर ही रख दिया है। मैं खा लूंगा इसे।
मैं तो बहुत ज्यादा डर गई थी हैरी।
बेकार में चिंता कर रही थी तुम।
मैं तो मजाक कर रहा था।
ताकि आप अपने घर वापस लौट आए।
अरे वाह, तुम भी आई हो तो फिर चलो सब लोग मिलकर डिनर करते हैं, ठीक है?
वाह, मजा आ गया, बहुत टेस्टी खाना है सच में।
अब इतना ज्यादा भी मत खाओ।
ये ठीक नहीं है, मैं ये बात भी डायरी में लिखूंगी दीदी।
खाना वाकई टेस्टी है ना मित्सी?
हम्म, बहुत ज्यादा टेस्टी।
चाहे कोई कुछ भी कह ले, अंत भला तो सब भला।